तो यार गाईस कि आप लोग भी चाहते हैं अपना नया और कम सब्सक्राइबर्स वाले चैनल को सर्च में लाना जैसे कि आप यहां पर लेख सकते हैं कि जैसे ही आप मेरा चैनल यहां पर सर्च करते हैं मेरा चैनल यहां पर फॉर्ष नंबर पर रैंक कर जाता है अगर आप इस वीडियो में हम इसी वे बात करेंगे तो guys स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल अभी टेकनिकल में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने चैनल को सर्च में सबसे टॉप पे ला सकते हैं और कैसे आप अपने सबस्क्राइबर्स बढ़ा सकते हैं तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो guys इसके लिए जो सबसे पहले ट्रिक है वो है कि हमें एक बहुत ही अच्छा सा अपने लिए यूजर नेम धूनना है जैसे कि आपका चैनल बहुत ही यूनीक लगना चीए कि उस नाम का कोई दूसरा चैनल ना हो और guys ये बात अब बिलकुल ध्यान में रखेगा कि अगर आप कोई भी यूट्यूब चैनल बना रहे हैं तो ऐसा नाम मत रखिए जिससे पहले ही कोई बड़े क्रियेटर का चैनल है तो चलिए पहले मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप एक यूनीक नाम खोच सकते हैं अपने चैनल के लिए तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपना गूगल क्रोम उपन कर लेना है और यहां पे हमें सर्च करना है Business Name Generator टिके guys Business Name Generator हमें यहां पे सर्च कर लेना है और यह website आपको दिख रहे होगी आपको simply इसे उपन कर लेना है और गाइस यहां पे आपका जो भी चैनल का आप नाम रखना चाहते हैं वो यहां पे आप रख देंगे और simply इसे जेनरेट पे क्लिक करेंगे तो यह आपको एक बहुत ही यूनिक नेम जेनरेट करके दे देगा ठीक है गाइस तो यह थी हमारी आज की पहली ट्रिक तो अब हम बढ़ते हैं अपनी दूसरी ट्रिक की तरफ तो गाइस दूसरा जो ट्रिक है उसके लिए भी आपको यहां पे गूगल क्रोम पे आ जाना है और यहां पे आपको सर्च करना यूट्यूब टॉट कॉम और इसे अप साइट पे कर लेना इसे आप पीसी पे भी कर सकते हैं तो गाइस यह लोड हो रहा है ठीक है तो गाइस आपको यहां पे सिम्बली अपने प्रोफाइल पे क्लिक करना है और यूट्यूब स्टूडियो पे आ जाना है है और गाइस अगर आपका ऐसा ओपन हो रहा है वाईटी स्टूडियो डाइरेक्ट ओपन हो जा रहा है तो आप थोड़ी देर के लिए इसे अनश्टॉल करके भी ट्राइक कर सकते हैं और तो मैंने यहां पर अपना वाईटी स्टूडियो ओपन कर लिया है तो guys यहां पर आप देख सकते हैं हमारा channel का interface यहां पर आ चुका है तो आपको simply क्या करना है कि guys आपको यहां नीचे दिख रहा होगा यह setting option तो आपको simply setting open कर लेना है और इसमें आपको आजाना है channel पर channel पर आने के बाद guys आपको यह दिख रहा होगा keyword तो guys आपको यहां पर यह keyword लगाना है और guys एक बात आपके लिए बहुत important कि यहां पर आप वो keywords लगाए जिस topic पर आपका channel है जिससे होता यह है कि मतलब अगर मैंने यहां पर यह जितने keywords लगाए है तो अगर कोई ऐसा यह सब चीज सर्च करता है net पर YouTube पे तो उनको मेरा channel उपर में rank करने की मेरे chances बहुत जादा हो जाते हैं तो ठीक है guys यह tag आपको कहां से मिलेगा यह भी मैं आपको बता देता हो तो इसके लिए हम वापिस आजाएंगे अपने YouTube पे और जो भी आपका channel है जैसे कि अभी मेरा tech channel है तो guys आप देख सकते हैं मैंने यह पर जैसे tech type किया है तो मुझे यहाँ पर यह इतने सारे आचुके हैं तो यह सब suggestions है तो इसे आप अपने keyword के तोर पर use कर सकते हैं ठीक है guys यह थी हमारी दूसरे trick देखिए guys यहाँ पर यह सब आ चुके है तो आप यह सब को यूज कर सकते हैं और गाइस जो तीसरी ट्रीक है वो है कि आपको अपने चैनल पे SEO पे काम करने की जरूरत है तो SEO पे काम करने के लिए गाइस जो सबसे बेश्ट दो alternatives है वो है TubeBuddy और VidIQ तो गाइस मैं VidIQ का यूज करता हूँ तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर इसमें आपको डेली तीन बेश्ट ट्रेंडिंग टॉपिक मिल जाते हैं और गाइस अगर आप उस पर वीडियो बनाएंगे तो बहुत चांसे है कि आपके वीडियो वाइरल हो जैसे हैं आप यहां पर देख सकते हैं तो मैंने आज जो मुझे टॉपिक मिले थे मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखिए गाइस यह सब आज के टॉपिक थे इसमें से जो यह टॉप फाइव है इनमें व्यूफ प्रेडिक्शन बहुत हाई है मतलब यह अगर मैं डाल देता हूँ तो यह वीडियो पक्का वाइरल हो जाएंगे और इसमें आके आप अपने चैनल पर जी आपने वीड स्कोर भी आपको यह बताता है 100 में से 72 जो की बहुत अच्छी स्कोर मानी जाती है तो ऐसा करके आप अपना चैनल फ्री में ग्रोथ करा सकते हैं तो गैस आज की वीडियो में यही खतम करते हैं वीडियो अच्छी लगे हो तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को बो स्क्राइब करता है